तो गन्ने के बाद आप ये गुड़ देख रहे हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि आखिर गन्ने के रस से गुड़ बनता कैसे है, उसकी पूरी प्रक्रिया को समझेंगे। और मेरे हाथ में ये बिल्कुल ताज़ा बना हुआ गुड़ है, जिसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है, जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। गन्ने के रस से गुड़ बनने की पूरी प्रक्रिया को शुरू से समझने की कोशिश करते हैं। आप चरखी देख रहे हैं, इसी से गन्ने को पेरा जाता है। और ये आप गन्ना देख रहे हैं, और पेरने के बाद गन्ने को इसकी ये खोई निकलती है, जिसका इस्तेमाल भी ईंधन के तौर पे हो जाता है। ये गन्ने को पेरते हुए आप देख रहे हैं, ये रस इस नीचे जो हौद है उसमें इकट्ठा कर लिया जाता है और उससे फिर उसको जो है कड़ाहे में डाल दिया जाता है। कड़ाहे को मिट्टी की भट्टियों के ऊपर चढ़ाया जाता है। तो यहाँ आप देखेंगे दो भट्टियाँ हैं, एक मेन भट्टी है और उसके जस्ट बगल एक साइड में भी भट्टी बनी हुई है, दोनों में रस रखा जाता है। तो ये इसको धीरे-धीरे करके जो है गरम किया जाता है। इससे निकलने वाले कचरे को जो है फैन के रूप में निकलता है, इसको मही बोलते हैं। ये देखिए आप, इसको अलग कर लिया गया। अब इस पूरे प्रोसेस में करीब ढाई से तीन घंटे लगता है गुड़ के बनने में, रस को गर्म होकर के। तो ये, ये धीरे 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 इसको जो है गर्म किया जाता है। और ये साइड वाला जो कड़ाहा है, एक डेढ़ घंटे में जो है इसको भी ट्रांसफ़र कर दिया जाता है मेन भट्टी पे। मेन भट्टी पे ट्रांसफ़र करने का मतलब ये है कि मेन भट्टी का जो रस है तब तक वो गुड़ बनाने की स्थिति में आ जाता है। ये आप देख रहे हैं धीरे धीरे ये एकदम गाढ़ा हो गया। अब इसको एक बड़े से ट्रे जैसे आकार का एक बनाया गया है, उसमें जो है इसको पलट दिया गया है। अब इसको यहाँ पे ठंडा होने में करीब जो है एक से डेढ़ घंटे का समय लग सकता है। काफ़ी अच्छी खुशबू होती है इसकी जो है, जब गर्म गुड़ बनता है बहुत बेहतरीन खुशबू होती है। ये आप देख रहे हैं ये ठंडा हो, हो रहा है धीरे धीरे और इसको फिर इकट्ठा कर दिया गया है, फिर इसको फैलाएंगे। ये आप देख रहे हैं अब जो है जो साइड की भट्टी पे जो कड़ाहा था उसको मेन भट्टी वाले कड़ाहे में उसके रस को जो है ट्रांसफ़र कर देते हैं।
और उसके बाद जो ये आपने देखा ही था कि इसको जो है फैलाते हैं तो ये धीरे धीरे किस तरीके से ठंडा हो जाता है। ये आप गुड़ देख रहे हैं बना करके इस बगल में रखा गया है। तो धीरे धीरे करके जो है इसको ये गुड़ को बंधते हुए आप देखेंगे। तो उम्मीद है कि आप गुड़ बनने की पूरी प्रक्रिया को समझ गए होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट ज़रूर करें और साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।